Hello students, welcome to wifistudy which is the part of Unacademy. तो आप सभी का स्वागत है। जल्दी से ही सभी सेशन से जुड़ जाइएगा, साथ ही सेशन को बाकी स्टूडेंट्स के साथ में शेयर भी कर दीजिएगा ताकि वह सभी भी क्लास से यहाँ पर जुड़ सके, ठीक है। एंड जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि संडे की क्लास में भाई हम लोग अपने कुछ One Liner Questions की प्रैक्टिस करेंगे, तो आज हम लोग फटाफट से अपने रैपिड फायर सीजन को स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो क्लास हो गई एंड क्लास स्टार्ट भी हो चुकी है। एक बार सभी कमेंट्स करके मुझे बता दीजिएगा कि सभी चीज़ें सही हैं, आप लोगों को वॉइस वगैरह सब चीज़ें क्लियर है। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सभी को। चलिए भाई, okay, good morning, good morning. चलिए तो क्लास को यहाँ पर स्टार्ट करते हैं फटाफट से बिना देरी के, ताकि जल्दी से जल्दी हम लोग अपने क्वेश्चंस को यहाँ पर कंप्लीट कर पाए, ठीक है। चलिए सो स्टार्ट करें हम लोग। चलिए आंसर करना स्टार्ट करेंगे आप लोग यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन से, क्या हमारा आंसर यहाँ पे रहेगा, ठीक है। ओके ओके सभी को विकास तो आप भी लगा लिया करो, क्या दिक्कत है, मैं ब्रांड का नाम शेयर कर दूंगी। नेक्स्ट है कि भारत में लौह अयस्क का उत्पादन सर्वाधिक किस राज्य में होता है, ये आपको बताना है। Which state produce the most iron ore in India, बताएंगे क्या हो जाएगा यहाँ पर, आंसर करेंगे कि यदि हम बात करें कि भारत में लौह अयस्क का जो उत्पादन है यह सबसे ज्यादा किस राज्य में होता है, तो याद रखिएगा कि यहाँ पर ओडिशा राज्य है जो कि सबसे ज्यादा उत्पादन यहाँ पर कर रहा है। द नेक्स्ट है हमारा कि मैग्नीज उत्पादन के लिए बात करें कि भाई भारत में कौन सा राज्य है जो कि मैग्नीज का सबसे ज्यादा उत्पादन कर रहा है, तो याद रखिएगा यह मध्य प्रदेश राज्य है जो कि मैग्नीज का सबसे ज्यादा उत्पादन कर रहा है एज अ करंट टाइम की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग, ठीक है। ओके दीक्षित, चलिए द नेक्स्ट है कि बॉक्साइट का उत्पादन सबसे ज्यादा कौन सा राज्य कर रहा है, बताइए। बॉक्साइट का सबसे ज्यादा उत्पादन कौन सा राज्य कर रहा है, ये आप लोगों को बताना है। मेहरा आंसर कीजिए जल्दी जल्दी से, क्या हो जाएगा। सो यह है ओडिशा राज्य, यह सबसे ज्यादा उत्पादन यहाँ पर कर रहा है। वहीं मध्य प्रदेश की बालाघाट की खदान किसके लिए जानी जाती है, यानी कि मध्य प्रदेश में जो कि बालाघाट की माइंस हैं यह किसके लिए जानी जाती हैं, ये आप लोगों को बताना है। याद रखिएगा कि यह कॉपर प्रोडक्शन के लिए जानी जाती है। इसके साथ ही भारत में कॉपर की सबसे बड़ी माइन जो कि है यह राजस्थान में खेतरी माइन है जो कि कॉपर के लिए जानी जाती है, ठीक है। डायमंड, डायमंड की मध्य प्रदेश में पन्ना माइन है, ठीक है, द नेक्स्ट है चूना पत्थर का उत्पादन सर्वाधिक कौन सा राज्य करता है? Which state produce the most limestone? कौन सा राज्य है जो कि चूना पत्थर का सबसे ज्यादा उत्पादन कर रहा है? तो यह है राजस्थान राज्य। स्क्रीनशॉट लेकर के रख लीजिएगा। देन नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, आंसर कीजिएगा। गुप्त वंश का शासक कौन था ये आप लोगों को बताना है, यानी कि संस्थापक। Who was the founder of Gupta dynasty? Answer करेंगे सभी, क्या हो जाएगा? बहुत अच्छे, श्रीगुप्त। क्या हो जाएगा? श्रीगुप्त जो कि है यह अंतिम शासक यहाँ पे रहा है। नीतीश आप भी लिपस्टिक लगा लिया क्या कीजिए, इसमें कौन सी दिक्कत की बात है, अगर आपको पसंद है तो आप लोग भी लगा लिया क्या कीजिए। हुण वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई है ये आप लोगों को बताना है। The Hun dynasty was founded by, Hun dynasty जो की है यह किसके द्वारा स्थापित की गई है ये आप लोगों को बताना है। तो याद रखिएगा तोरमाण, तोरमाण जो की है यह इसके फाउंडर के रूप में यहाँ पर जाने जाते हैं। द नेक्स्ट है कि शुंग वंश का संस्थापक किसे माना जाता है? Who is considered to be the founder of the, तो बताएंगे कि शुंग वंश के संस्थापक के रूप में किसको जाना जाता है, आंसर कीजिए। और बाकी कुछ लोगों को, कुछ बॉयज को जो कि लिपस्टिक का कलर पसंद आ रहा है, सो डोंट वरी, मैं लास्ट में शेयर कर दूं कौन सी ब्रांड की है, आप यूज कर लीजिएगा, ऑर्डर भी कर लीजिएगा आराम से। चलिए आंसर करके बताएंगे क्या हो जाएगा यहाँ पे। तो क्या रहेगा, यह है शुंग डायनेस्टी। क्या हो जाएगा? शुंग डायनेस्टी की अगर बात कर लेते हैं, शुंग वंश का संस्थापक किसे माना जाता है, तो इसमें याद रखिएगा पुष्यमित्र शुंग को माना जाता है। एक मिनट जरूर रुकिएगा। पुष्यमित्र शुंग को इसका संस्थापक यहाँ पर जाना जाता है। क्या हो जाएगा? पुष्यमित्र शुंग। अरे ये इसमें क्यों नहीं आ रहा? चलिए अभी आंसर करते हैं यहाँ पे हम लोग, ठीक है। तो यहाँ तक हम लोग आगे बढ़ चले थे, यहाँ पे देखिएगा क्या आंसर हो जाएगा। तो यह है पुष्यमित्र शुंग। क्या हो जाएगा? पुष्यमित्र शुंग को जाना जाता है शुंग वंश के संस्थापक के रूप में, जिसने कि वृदत्त की हत्या करके, वृदत्त जो कि मौर्य वंश का अंतिम शासक था, इसकी हत्या करके इसने शुंग वंश की स्थापना की थी। क्लियर है चीजें? चलिए आगे बढ़ते हैं। बीजापुर में आदिल शाही वंश की स्थापना किसने की थी? तो किसने की थी? आदिल शाह के द्वारा की गई थी। ठीक है, मैं इसकी पीडीएफ आप लोगों को दे दूंगी। पुष्पेंद्र थोड़ा सा पढ़ने पर भी फोकस किया करो, पीडीएफ इकट्ठी करके क्या करोगे आप, कल से नोट्स के ऊपर चिल्ला रहे हो। चोल वंश का संस्थापक कौन था ये आप लोगों को बताना है। Who was the founder of Chola dynasty? ये फाइव नहीं, सिर्फ चोल डायनेस्टी के बारे में आपको बताना है। क्या हो जाएगा? सो विजयालय जो कि है यह चोल वंश के संस्थापक के रूप में जाने जाते हैं। The next, when is world health day celebrated? विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है?
विश्व स्वास्थ्य दिवस कब? जो आंसर कर रहे हैं ना फ़र्स्ट क्वेश्चन, वो सेकंड, वो थर्ड एंड फोर्थ, फिफ्थ, इस तरह से One Liner Questions का आंसर करना शुरू करते रहिएगा, ठीक है, तभी हम जल्दी कर पाएंगे सेशन को। सात अप्रैल, सात अप्रैल नाइनटीन, सेवन अप्रैल 1948 में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना की थी, की गई थी, इसीलिए सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। Who was the founder Indian scientist to get a Nobel Prize? Nobel पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय वैज्ञानिक कौन थे? तो इसमें याद रखिएगा चंद्रशेखर वेंकट रमन थे, ठीक है, यानी कि सीवी रमन के नाम से जिन्हें आप जानते हैं। इन्हें 1930 में 28, मैं थोड़ा सा बता देती हूँ इनके बारे में, 28 फरवरी 1928 में इन्होंने लाइट के एक प्रभाव जिसे कि रमन प्रभाव कहा गया इनके नाम पर, इसे रमन इफेक्ट के नाम से जाना गया, इसकी खोज इन्होंने की थी, जिसके लिए इन्हें 1930 में फिजिक्स में इन्हें फिजिक्स में नोबेल प्राइज दिया गया। आगे आ जाते हैं, बिहार के सीएम कौन है करंट टाइम में? नीतीश कुमार है, जो कि अपनी टर्म में एट्थ टाइम यहाँ पर बने हैं, ठीक है। नहीं मैं नहीं गई हूँ खुद, नहीं मेहरा मैं वहां तक नहीं गई हूँ। नेक्स्ट है who is the governor of Jharkhand? Present time में, यानी कि प्रेजेंट टाइम में अगर बात करें तो झारखंड के गवर्नर कौन है? सो सीपी राधाकृष्णन। क्या हो जाएगा? सीपी राधाकृष्णन जो कि हैं। हर्ष बहुत बढ़िया। नेक्स्ट है who is the brand ambassador of Puma? Present time की बात कर लेते हैं तो प्यूमा के ब्रांड एम्बेसडर कौन है प्रेजेंट टाइम में? भारत के अंदर प्यूमा के जो कि ब्रांड एम्बेसडर है यह है शनाया कपूर। क्या हो जाएगा? शनाया कपूर है, ठीक है। आगे आ जाते हैं next, who is the author of Origin of Species? Origin of Species के जो कि लेखक है यह कौन है बताइए? तो स्टार किंग आप क्वेश्चन को खा जाओ, आपके भी लाल हो जाएंगे। चलिए आंसर कीजिए सभी के सभी, क्या हो जाएगा? ऐसे कर्म मत करो कि आपको ब्लॉक किया जाए। चार्ल्स डार्विन, क्या हो जाएगा? चार्ल्स डार्विन है। नेक्स्ट है which state produce highest coffee in 2022? 2022 के अनुसार भारत में कॉफी का सबसे ज्यादा उत्पादन किसने किया है बताइए? त्या त्या ताया जी। जो क्लास है ये अपनी डेली 11 बजे स्टार्ट होती है और 11 बजे आप सभी जुड़ जाया क्या कीजिए। भारत में कॉफी का सबसे ज्यादा प्रोडक्शन कर्नाटक राज्य एंड वर्ल्ड की बात करें तो ब्राजील राज्य करता है। नेक्स्ट है Ramnath Kovind is which number president of India? यह कौन से नंबर के राष्ट्रपति रहे हैं? आंसर कीजिएगा, कौन से नंबर के राष्ट्रपति रहे हैं? सो फोर्टीन्थ। एंड प्रेजेंट टाइम में कौन है? द्रौपदी मुर्मू हमारी प्रेसिडेंट है, फिफ्टींथ नंबर की है, ठीक है। नेक्स्ट फिफ्टींथ नंबर की प्रेसिडेंट, सबसे पहली आदिवासी महिला president and second women president है द्रौपदी मुर्मू, याद रखिएगा।
नेक्स्ट है यहाँ पे अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं, where are Ajanta caves located. Ajanta की गुफाओं की बात करें तो यह कहाँ पर स्थित है? औरंगाबाद महाराष्ट्र में। यह बौद्ध धर्म से संबंधित है और भारत की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी शामिल है। Who is the current CM of Jharkhand? Jharkhand के प्रेजेंट टाइम में जो कि सीएम है यह कौन है? बहुत बढ़िया, हेमंत सोरेन। आगे आ जाइए। Who is the first women rail minister? पहली महिला रेल मंत्री कौन रही है ये आप लोगों को बताना है। चलिए पहली कौन रही है यहाँ पर? सो यह है Mamata Banerjee. The next, who has established the Brahmo Samaj? Brahmo Samaj की स्थापना किसने की है बताइए। ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की है? क्या बात है, क्या हो जाएगा यहाँ पर? सो राजा राम मोहन राय के द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई है, जो कि 1828 में ब्रह्म समाज एंड पहले इसे आत्मीय सभा के नाम से यहाँ पर जाना गया था, जो कि 1850 में उसे स्टैब्लिश किया गया था। द नेक्स्ट है which is the number of coffee producer state in India country in the world. विश्व में भारत या फिर देश में कॉफी उत्पादक राज्य की संख्या कितनी है? विश्व में भारत स्लैश यानी कि देश में तो कितने राज्य हैं? देखिएगा कि स्टेट की अगर बात की जाए तो कर्नाटक राज्य और वर्ल्ड की बात करें तो ब्राजील है जो कि यहाँ पर सबसे ज्यादा क्या कर रहा है, कॉफी का उत्पादन कर रहा है। द नेक्स्ट है विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस किस दिन मनाया जाता है? World book and copyright day twenty third April को मनाया जाता है। ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती दिवस के रूप में मनाया जाता है। इससे जस्ट पहले का डे यानी कि ट्वेंटी टू अप्रैल की बात करें तो उस दिन वर्ल्ड अर्थ डे मनाया जाता है। द नेक्स्ट है कि which country got the first rank in human development index 2020। ये 2022 की बात की गई है, आप इसमें 2023 के अकॉर्डिंग आंसर करके बताएंगे क्या है भारत की रैंक। एचडीआई की बात करें तो भारत की रैंक कितनी है, आंसर कीजिए। चलिए भारत की जो रैंक है यह है कितनी है, फटाफट से बताएंगे सभी। चलिए बहुत अच्छे, चलिए देखते हैं यहाँ पे। चलिए क्या हो जाएगा, 132, बिल्कुल सही है, 132वीं रैंक है। क्या हो जाएगा यहाँ पे अगर हम बात करें तो भाई भारत की जो रैंक है यह एक सौ इक्यानवे यानी कि 191 कंट्रीज में, 191 कंट्रीज में 132 सेकंड जो कि है यह भारत की रैंक है, यानी कि 132वीं रैंक है। क्वेश्चन पर बढ़ चलते हैं द नेक्स्ट आगे, और टॉप की बात करें कि कौन सा देश प्रथम पर है तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, नॉर्वे। द नेक्स्ट है when was the Rowlatt Act passed. Rowlatt Act को किस वर्ष में पास किया गया था ये आपको बताना है। आंसर करेंगे सभी के सभी, क्या हो जाएगा चलिए बताइए।
क्या आपका आंसर रहेगा? फटाफट से बताएंगे सभी के सभी, क्या हो जाएगा? चलिए देखते हैं। So February 1919, what is the full form of NEFT? NEFT की फुल फॉर्म क्या है? National electronics fund transfer. National electronics fund transfer इसकी फुल फॉर्म है। What are the names of the cities connected by the quadrilateral road? चतुर्भुज मार्ग से जो कि जुड़े शहर हैं उनके नाम क्या हैं बताएंगे। बहुत अच्छे, क्या हो जाएगा? दिल्ली, मुंबई, चेन्नई एंड कोलकाता। ठीक है। Where were the 2022 Asian Games held? 2022 वाले एशियन गेम्स कहाँ पर आयोजित किए गए थे? 2022 की जगह पर इनका जो आयोजन है यह 2023 में किया जा रहा है, जो कि प्रेजेंट टाइम में अभी चल रहा है। और क्या हो जाएगा? यह है होंगझोउ, जो कि चाइना का शहर है, यहाँ पर इनका आयोजन चल रहा है। द नेक्स्ट है Chapchar Kut is celebrated in which state of India? Chapchar Kut Bharat के किस राज्य में मनाया जाता है? चापचर कूट तो क्या हो जाएगा कि भाई यह मिजोरम राज्य में यहाँ पर मनाया जाता है चापचर कूट। द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं, आंसर करना स्टार्ट करेंगे। The next, India's first train, Bharat की सबसे पहली ट्रेन, भारत की सबसे पहली ट्रेन कौन सी रही है और कब चलाई गई थी? बहुत अच्छे। बिटवीन बोरी बंदर यानी कि Bombay to Thane a distance जिसने कि 34 किलोमीटर की डिस्टेंस को कवर किया था। और भारत में सबसे पहली जो ट्रेन है यह लॉर्ड डलहौजी के काल में, लॉर्ड, लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में 1853 के टाइम पर चलाई गई थी। ठीक है, क्वेश्चन पर बढ़ चलते हैं द नेक्स्ट आगे कि भाई largest lake, largest lake of fresh water in the world, so lake Superior है। ठीक है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन हेडक्वार्टर यानी कि विश्व व्यापार संगठन का जो कि मुख्यालय है यह कहाँ पर है? तो यह है स्विट्जरलैंड का जो कि शहर है जिनेवा, यहाँ पर है। 1995 में इसका फॉर्मेशन हुआ है। इंडियाज चीफ जज इन करंट टाइम, यदि मैं प्रेजेंट टाइम में बात करूं तो भारत में जो कि मुख्य न्यायाधीश हैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, जो कि फिफ्टींथ नंबर के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, यह कौन है? धनंजय वाई चंद्रचूड़, जिन्हें कि डी वाई चंद्रचूड़ के नाम से भी जाना जाता है। द नेक्स्ट है which country won the men's hockey world cup 2023 in Bhubaneswar? अभी 2023 के जनवरी से फरवरी के महीने में मेंस हॉकी वर्ल्ड कप का जो आयोजन है ये भारत की, भारत के राज्य उड़ीसा में जो कि भुवनेश्वर में कलिंग स्टेडियम है वहां पर हुआ था। और इसे किसने जीता है? तो बेल्जियम को हरा करके जर्मनी ने इसे जीता है। द नेक्स्ट आगे बढ़ चलते हैं। इंटरपोल्स हेडक्वार्टर, इंटरपोल एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इंटरनेशनल इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस के लिए यहाँ पर जाना जाता है, यानी कि जो कि क्राइम को रोकने के लिए एक तरह से वर्ल्ड में क्राइम को रोकने के लिए बनाया गया एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, याद रखिएगा। इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन के नाम से यह जाना जाता है, जो कि इसकी फुल फॉर्म है। इसके हेडक्वार्टर की बात करेंगे तो फ्रांस का जो शहर है लियोन, यहाँ पर इसका हेडक्वार्टर है। फाउंडर ऑफ आर्य समाज, आर्य समाज के संस्थापक कौन जाने जाते हैं? आर्य समाज के संस्थापक कौन है? दयानंद सरस्वती है। 1875, 1875 में इन्होंने आर्य समाज की स्थापना करी थी। ओके, ये क्वेश्चन ही पूरा गायब हो गया था। Thirty eighth, the name of Mount Everest in Nepal. Mount Everest जो कि नेपाल में माउंट एवरेस्ट को किस नाम से जाना जाता है? तो यह सागरमाथा के नाम से जाना जाता है और चोंगमोंग लू के नाम से जाना जाता है तिब्बत में। ठीक है, नेशनल साइंस डे यानी कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो यह 28 फरवरी को मनाया जाता है। Chief finance officer of World Bank यानी कि विश्व बैंक के मुख्य वित्त अधिकारी जो कि प्रेजेंट टाइम में भी बने हुए हैं, यह कौन है? भारतीय मूल के कौन है यहाँ पर? चलिए, तो क्या हो जाएगा? यह है अंशुला कांत, भारतीय मूल की है जो कि प्रेजेंट टाइम में यहाँ पर चीफ फाइनेंस ऑफिसर। आगे आ जाते हैं, author of Life of Pi, Life of Pi के जो लेखक है यह कौन है बताइए। यहाँ पर भी फोर्टी थर्ड नंबर का क्वेश्चन गायब है। चलिए एक काम करो पुष्पेंद्र, पूरी किताब के जो क्वेश्चन है वो कमेंट्स में छाप दो, खुद क्वेश्चंस के एक भी आंसर मत करना, क्वेश्चन छाप दो यहाँ पे। चलिए आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा यहाँ पे, तो यह है यान मार्टेल। क्या हो जाएगा? यान मार्टेल यहाँ पे रहेगा। नहीं मेहरा, यहाँ पे आपसे क्या पूछा था? चीफ फाइनेंस पूछा था, प्रेसिडेंट पूछा है यहाँ से। अगर आपसे कहेगा कि वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट बताइए, अध्यक्ष बताइए, तब आपका आंसर रहेगा अजय बांगा। बट यहाँ पे चीफ फाइनेंस, डिफरेंस नहीं है चीफ फाइनेंस में और प्रेसिडेंट में, है कि नहीं है डिफरेंस? चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। Gopal Krishna Gokhale was born in, Gopal Krishna Gokhale का जन्म कब हुआ था बताइए? बॉम्बे के प्रेसिडेंसी में इनका जन्म हुआ था। द नेक्स्ट है Kaziranga national park is located, Kaziranga national park जो कि है यह असम राज्य में है। The next, Shubman Gill who was seen in the news is associated with which sport? खबरों में नजर आए शुभमन गिल किस खेल से जुड़े हुए हैं? काफी बेहतरीन खिलाड़ी हैं, सभी जानते ही हैं, क्रिकेट से यह बिलोंग करते हैं। करंट स्पीकर ऑफ लोकसभा, वर्तमान समय में लोकसभा के अध्यक्ष की बात कर ले तो कौन है? ओम बिरला है, जो कि राजस्थान के कोटा से सांसद हैं। देन नेक्स्ट आगे आ जाते हैं, digit in debit card, debit card में कितने अंक होते हैं बताइए?
डेबिट कार्ड में कितने अंक होते हैं ये आपको बताना है, आंसर कीजिएगा। डेबिट कार्ड में सिक्सटीन डिजिट्स होती हैं, ठीक है। कैपिटल ऑफ नागालैंड, तो सबसे मुश्किल भरा क्वेश्चन, कोहिमा। चलिए द नेक्स्ट है Jagoi dance form is related to. Jagoi नृत्य शैली किससे संबंधित है बताइए। जागोई नृत्य शैली किससे संबंधित है? सभी एक बार क्लास को लाइक भी कर दीजिएगा। और आप सभी ना डेली डेली मेरी क्लास सुबह ग्यारह बजे ही होती है। संडे स्पेशल हम लोग One Liner Questions कर रहे हैं, बाकी डेली हम लोग एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस जो करते हैं वो विद फोर ऑप्शंस के साथ में ही करते हैं। तो आप डेली मेरे साथ ग्यारह बजे की क्लास से भी जुड़ जाया किया कीजिए। चलिए इस डांस फॉर्म की बात कर लेते हैं। तो मणिपुरी डांस फॉर्म यानी कि मणिपुर राज्य से यह रिलेटेड है, जो कि मणिपुरी डांस फॉर्म का ही एक रूप है। मणिपुरी डांस फॉर्म भारत के क्लासिकल डांस फॉर्म में से एक है। वर्ल्ड वाटर डे किस दिन मनाया जाता है? बहुत बढ़िया, बाईस मार्च को मनाया जाता है, बहुत अच्छे। द नेक्स्ट है वर्ल्ड वाटर यानी कि विश्व कछुआ दिवस कब मनाया जाता है? यह तेईस मार्च को मनाया जाता है। और एक बात और याद रखिएगा, एक चीज और आप लोग को यहाँ पे याद करा दूं मैं, देखिए एक है बाईस मार्च, एक है बाईस अप्रैल, एक है बाईस मई। बाईस मार्च को मनाया जाता है वर्ल्ड वाटर डे, ठीक है। बाईस अप्रैल को मनाया जाता है वर्ल्ड अर्थ डे मनाया जाता है, ठीक है। और अगर बाईस मई की बात करें तो इस दिन वर्ल्ड बायोडाइवर्सिटी डे मनाया जाता है, बायोडाइवर्सिटी डे के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। ये आ, कुछ लाइन से सिर्फ मंथ का डिफरेंस है, तो इन तीनों के बारे में ही याद रख लेना। क्वेश्चन पर बढ़ चलते हैं। द नेक्स्ट है वर्ल्ड ऑर्गन डोनेशन डे मनाया जाता है तेरह अगस्त को, विश्व अंग दान दिवस। ये सभी क्वेश्चंस पूछे हुए क्वेश्चंस हैं, ठीक है, ये सभी के सभी आपके पूछे हुए ही क्वेश्चंस हैं। फुल फॉर्म ऑफ जी ए पी यानी कि गैप का पूर्ण रूप क्या है ये आपको बताना है, आंसर कीजिएगा। चलिए बहुत अच्छे, तो क्या हो जाएगा बच्चों, जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स, यह इसकी फुल फॉर्म है। द नेक्स्ट है, वैसे फुल फॉर्म जब आपको ऑप्शन दिए जाते हैं तब आप ज़्यादा अच्छे से उसको कवर कर सकते हो। द नेक्स्ट है यहाँ पर the photo of hundred rupee. Student तब से आपका आंसर नहीं दिख रहा, बाईस अप्रैल पर आपको याद आ गया क्या डे है। सौ रुपए के नोट पर किसकी फोटो होती है?
क्या हो जाएगा? रानी की वाव की, है ना। और अभी हाल ही में कौन से नोट बंद कर दिए गए हैं जिनकी लास्ट डेट थी बैंक में जमा करने की 30 सितंबर, बताओगे? 30 सितंबर 2023 में आरबीआई के द्वारा कौन से नोट यानी कि पैसे वापस ले लिए गए हैं? बिल्कुल फातिमा, बहुत अच्छे, 2000 रुपये। चलिए, author of war and peace Gandhi ji इस बुक से बल्कि इस लेखक से बहुत ज़्यादा इंस्पायर रहे हैं। पूछा जाता है कि किस लेखक से काफ़ी इंस्पायर रहे हैं, तो कौन है? लियो टॉलस्टॉय। यह रशिया से रहे हैं, जिन्होंने की जो कि एक सोल्जर के रूप में भी काम कर चुके हैं। एंड वॉर एंड पीस जो है यह इन्होंने कुछ वर्ल्ड वॉर के टाइम पर लिखी थी। द नेक्स्ट है कि Sharath Kamal, Harmeet Desai and Sathiyan Sathiyan Gnanasekaran are associated with which sport. ये तीन लोगों के जो नाम आपको दिए गए हैं यह किस खेल से संबंधित है? बिल्कुल आप शरद कमल के नाम से ही जान सकते हैं, ये सभी के सभी टेबल टेनिस से रिलेटेड है। द नेक्स्ट है who is the CEO of Amazon company. Present time में अमेजॉन कंपनी के सीईओ कौन है बताइए? वॉइस क्लियर नहीं है क्या? ओके, मैं अभी देखना, अभी क्लियर है क्या? तो क्या हो जाएगा? एंडी जैसी, ठीक है, क्या हो जाएगा? अमेजन एंडी जैसी। अभी देखना वॉइस क्लियर है? अभी मुझे देख करके बताइए वॉइस क्लियर है क्या अभी आपको? अभी क्लियर है? ओके, क्वेश्चन है Ban Ki Moon is related to which country. Ban Ki Moon इनकी अगर बात करें तो यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन का, जो कि यूनाइटेड नेशंस सेक्रेटरीट यानी कि सचिवालय है, अभी वॉइस क्लियर है ना? हाँ, सचिवालय है, उसके एट्थ नंबर के यानी कि यूएनओ के एट्थ नंबर के यह सेक्रेटरीट यानी कि सचिवालय रहे हैं, ठीक है, याद रखिएगा। और इसमें अगर बात करें तो यह है साउथ कोरिया से। प्रेजेंट टाइम में कौन है? प्रेजेंट टाइम में है कौन बताएगा कोई? यूएनओ के प्रेजेंट टाइम में सेक्रेटरीट कौन है बताएगा, जो कि पुर्तगाल से बिलोंग करते हैं, बताओगे जल्दी से? यूएनओ के सेक्रेटरीट कौन है प्रेजेंट टाइम में, जो कि नाइन्थ नंबर के हैं? Who was flag carrier, flag bearer है, flag bearer in the Asian Games 2023 या ध्वजावाहक यानी कि ध्वज लेकर के जो चल रहा था भारत की ओर से, जो कि ध्वजावाहक रहा एंटोनियो गुटेरेस, बहुत बढ़िया। कौन रहे हैं? हरमनप्रीत सिंह एंड लवलीना बोरगोहेन। हरमनप्रीत की बात कर लेते हैं तो इंडियन हॉकी टीम के कैप्टन है एंड यह बॉक्सिंग से रिलेटेड है। द नेक्स्ट है national animal of Nepal. Nepal का राष्ट्रीय पशु क्या है?
क्या हो जाएगा? सो यह है काउ, यानी कि गाय, ठीक है। द नेक्स्ट है कि यूएस ओपन 2023 जो कि अभी हाल ही में हुआ है, विमेंस टाइटल किसने जीता है बताइए। हरिकेश क्या बोलना है बताइए, क्या बोले, किसने जीता है? तो यह है कोको, बिल्कुल सही है। इनके सिर्फ आप कोको नाम से भी याद रख सकते हैं, है ना, कोको कोला, तो कोको ऐसे करके याद रख सकते हो, कोको। तो यूएस ओपन इस बार इन्होंने जीता है। द नेक्स्ट है Sanchi Stupa is located in which city of MP. Madhya Pradesh के किस शहर में सांची स्तूप बना हुआ है बताइए। ओके श्योर मेहरा, हम लोग नेक्स्ट वीक जब मैं आप लोगों के लिए सेशन लेकर के आऊंगी तो सीजीएल लेवल के करेंगे, ठीक है। चलिए, वो सभी के साथ में होता है अभी, सभी को ही दिक्कत आती है। क्या हो जाएगा यहाँ पे रायसेन, हम भी भूल जाते हैं करंट की जो चीज़ें होती हैं, ऑफकोर्स हम भी भूल जाते हैं, तो वो भूलना स्वाभाविक है। द नेक्स्ट है who is the father of cinema in India. Bharat में सिनेमा का जनक कौन जाना जाता है बताइए। Who is the father of cinema, father of cinema के रूप में कौन जाने जाते हैं? जी बिल्कुल, दिल्ली पुलिस के लिए आप ले सकते हैं। देखो GK का जो पोर्शन है वो लगभग एग्जाम्स में आपका सेम ही रहता है। दादा साहेब फाल्के यहाँ पर है। द नेक्स्ट है रणकपुर टेम्पल की अगर बात करें तो यह कहाँ पर है बताइए। रणकपुर टेम्पल की अगर बात की जाए तो यह राजस्थान में है। Banihal pass is located, Banihal pass की बात करें तो बनिहाल पास कहाँ पर है? ओके सत्येंद्र, बनिहाल पास की करें बात तो कहाँ पर है? यह है जम्मू कश्मीर में। द नेक्स्ट है कि white tiger book is written by, white tiger book किसके द्वारा लिखी गई है ये आपको बताना है। व्हाइट टाइगर बुक किसके द्वारा लिखी गई है? तो यह अरविंद अडिगा के द्वारा लिखी गई किताब है। अरविंद अडिगा, जिन्हें कि अपनी इस किताब के लिए 2008 में यानी कि 2008 में मैन बुकर प्राइज भी मिल चुका है अरविंद अडिगा को, ठीक है। चलिए द नेक्स्ट है एसएलआर की फुल फॉर्म की बात कर लेते हैं। सो स्टैच्यूटरी लिक्विडिटी रेशो जो की है यह इसकी फुल फॉर्म है। अविनाश, अगर आप वन लाइनर से प्रैक्टिस करते हो ना तो इससे आपको आंसर फिक्स याद होता है, और जब आप ऑप्शन के साथ में करते हो तब आपको कंफ्यूजन होती है। दोनों चीज़ों में डिफरेंस है। द नेक्स्ट है ऑस्ट्रेलियन ओपन वीमेंस विनर 2023, 2023 की ऑस्ट्रेलियाई ओपन महिला विजेता कौन रही हैं बताएंगे। तो हरिकेश, जब आप डेली क्लास में अटेंड करेंगे तब आपको पता चलेगा। डेली 11 बजे सुबह में क्लास होती है, सभी के सभी जान लीजिएगा, डेली सुबह में 11 बजे क्लास होती है, तो आप आ जाए क्या कीजिए।
चलिए यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं क्या हो जाएगा, जो कि आर्यना रायबाकिना है, यह यहाँ पर ऑस्ट्रेलियन ओपन की विनर के रूप में जानी जाती है। साथ ही इनके बारे में यह भी याद रखेगा कि ऑस्ट्रेलियन ओपन जो है यह 1905 में यहाँ पर शुरू हुआ है, जो कि सबसे नए ग्रैंड स्लैम के लिए जाना जाता है और यह हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। नेक्स्ट है International Atomic Energy Agency was establish, इसे किस वर्ष में स्टैब्लिश किया गया था? आज शाम को सात बजे क्लास नहीं रहेगी। आकांक्षा ऑप्शन की तो आदत पड़ चुकी है, बट ये भी तो जानिए कि आपको, आपने कभी देखा होगा कि आपको ऑप्शन के साथ में कंफ्यूजन होती है। वो कंफ्यूजन इसलिए ही होती है क्योंकि आप ज़्यादातर ऑप्शंस पर ही डिपेंड रहते हैं, आप आंसर फिक्स याद ही नहीं कर पाते हैं। जब आपको आंसर फिक्स याद है तो आप वन लाइनर का क्यों आंसर नहीं कर सकते हैं? इट मीन्स आपकी तैयारी में कमी है। 1957 में इसका फॉर्मेशन हुआ था, याद रखिएगा। In which year Imperial Bank is as SBI, यानी कि इंपीरियल बैंक जो कि है यह एसबीआई कब बना था? 1955, 1955 में। और इंपीरियल बैंक कब बना था? 1921 में, 1921 में। इससे पहले तीन बैंक थे, Bank of Bombay, Bank of Madras, Bank of Kolkata. इन तीनों को मर्ज करके 1921 में इंपीरियल बैंक बनाया गया था और इंपीरियल बैंक से बनाया गया एसबीआई। ब्लू माउंटेन जो कि फांगपुई के नाम से भी जाना जाता है और इसका रिजर्व एरिया, इसका रिजर्व एरिया नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता है, यह कहाँ पर है? मिजोरम में है। The next headquarter of Vikram Sarabhai space centre कहाँ पर है बताएंगे। ये हिंदी में क्वेश्चन गलत हो गया है, चलो हिंदी वाला भी कर लेंगे, पहले इंग्लिश वाला आंसर कर दीजिए। यहाँ पर क्या हो जाएगा, हेडक्वार्टर ऑफ विक्रम साराभाई की बात कर लेते हैं तो कहाँ पर है? यह है तिरुवनंतपुरम जो कि केरल की कैपिटल है। ICJ International Court of Justice की बात कर लेते हैं, दी हेग, दी हेग में इसका हेडक्वार्टर है और यह नीदरलैंड का शहर है। क्या हो जाएगा, यह नीदरलैंड का शहर है, याद रखिएगा। बुलंद दरवाजे का जो सेकंड नेम है वह क्या है? क्या है? डोर ऑफ विक्ट्री, ठीक है। अकबर के द्वारा स्टैब्लिश किया गया था बुलंद दरवाजे को गुजरात की विजय के उपलक्ष्य में। नेक्स्ट है when was Chandrayaan three launched, Chandrayaan three को कब लॉन्च किया गया था? बिल्कुल मेरा सही बात है, ऑप्शंस एलिमिनेशन तभी होगा जब आपको वन लाइनर वाले याद होंगे। याद रखिएगा 14 जुलाई 2023 में इसे लॉन्च किया गया था, ठीक है। एंड चंद्रयान टू को कब लॉन्च किया गया था? तो चंद्रयान टू को जुलाई 2020, 2019 में लॉन्च किया गया था।
एंड चंद्रयान फर्स्ट को 2008 में लॉन्च किया गया था। द नेक्स्ट है कि there is no land boundary between India and which country. कौन से देश के, कौन से देश और मतलब भारत और किस देश के बीच में सीमा स्थल नहीं है? तो वैसे ऐसे दो देश हैं, एक तो है श्रीलंका और एक है मालदीव्स, ठीक है। इन दोनों में हम लोग जो लैंड एरिया है वो शेयर नहीं करते हैं, बल्कि यह पाक स्टेट के साथ में शेयर होता है। मालदीव की बात करें तो वह एट डिग्री चैनल के साथ में हम शेयर करते हैं, जो हमारे पड़ोसी देश हैं, ठीक है। द नेक्स्ट है where is Pachmarhi wildlife sanctuary, बताएंगे पचमढ़ी वन्य जीव अभ्यारण्य की बात करते हैं तो यह कहाँ पर स्थित है? आंसर कीजिएगा सभी के सभी, क्या हो जाएगा? चलिए भी याद रखिएगा कि यह मध्य प्रदेश में है। क्या हो जाएगा? यह कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। देन नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं, आंसर करना शुरू कीजिएगा कि अगर केवलादेव पक्षी अभ्यारण्य की बात की जाए तो वह वह कहाँ पर है, ये आप लोगों को बताना है। आंसर करेंगे सभी के सभी, क्या हो जाएगा? चलिए आंसर कीजिएगा सभी के सभी, क्या हो जाएगा यहाँ पे? बहुत अच्छे, क्या रहेगा यहाँ पे? तो यह है राजस्थान में। Prime minister in 1977 March two thousand, March 24, 24 मार्च 1977 में प्रधानमंत्री कौन थे, यानी कि इंडिया के? जी SSC JE, CHSL, MTS, CGL सभी के लिए क्या हो जाएगा? श्री मोरारजी देसाई थे, ठीक है। 1977 में जब सत्ता पलटी थी तो इंदिरा गांधी की जगह पर जनता दल पार्टी से मोरारजी देसाई यहाँ पर देश के प्रधानमंत्री बन गए थे, जो कि सबसे पहले गैर कांग्रेसी देश के प्रधानमंत्री थे। साथ ही अभी तक हमारे देश में सबसे ज्यादा उम्र दराज, यानी कि सबसे ज्यादा ओल्ड प्राइम मिनिस्टर जो रहे हैं ओल्ड एज में, वह मोरारजी देसाई ही रहे हैं। Full form of F A O, बहुत बढ़िया। गेम चेंजर को ब्लॉक करूं, ठीक है, तो ब्लॉक किया जाए या फिर आप अपनी हरकतें बंद कर रहे हैं, बता दीजिएगा। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन 1945, 1945 में, 1945 में इसका फॉर्मेशन हुआ है। इसके हेडक्वार्टर की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा? इटली की कैपिटल रोम में इसका हेडक्वार्टर है। When did Maharashtra became a state? Maharashtra कब राज्य बना, कब इसे राज्य का दर्जा मिला? तो 1 मई 1960 को, यानी कि 1 मई 1960 में इसे राज्य का दर्जा मिला था, याद रखिएगा। फॉर्मेशन ऑफ यूएनओ, यदि हम संयुक्त राष्ट्र संघ के गठन की बात करें तो आप सभी बताएंगे कि क्या हो जाएगा। चलिए आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा?
चलिए बताएंगे सभी के सभी क्या आपका आंसर यहाँ पे रहेगा। चलिए जल्दी से, बहुत अच्छे, याद रखेंगे यहाँ पर कि भाई 24 अक्टूबर 1945 और न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है। Why I am Hindu book is written by whom, ये जो किताब है यह किसके द्वारा लिखी गई है ये आप लोगों को बताना है। आंसर कीजिएगा फटाफट से, क्या हो जाएगा। चलिए क्या आपको आंसर यहाँ पे रहेगा। चलिए चलिए देखते हैं जरा क्या हो जाएगा। तो यह है शशि थरूर की book. Who is the brand ambassador of UNICEF in India. Bharat में अगर हम यूनिसेफ यानी कि United Nations International Children's Emergency Fund, यह इसकी फुल फॉर्म है, न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है और आयुष्मान खुराना अभी प्रेजेंट टाइम में यहाँ पर बने हुए हैं इसके ब्रांड एम्बेसडर। नेक्स्ट है वेयर इज जुलू ट्राइब, इसका आंसर आप लोगों को मिल ही गया है, अफ्रीका है। क्या हो जाएगा, अफ्रीका यहाँ पे आंसर रहेगा। Where is the Guru Ramdas airport, जिनको ये नहीं पता कि क्लास में क्या पढ़ाया जा रहा है, भाई भाई आप कुछ कहा नहीं जा सकता, आप लोगों को नहीं समझाया जा सकता। वेयर इज गुरुदास, गुरुदास गुरु रामदास हवाई अड्डा यह कहाँ पर है, तो यह पंजाब में है, याद रखिएगा, ठीक है। द नेक्स्ट है cleanest city in India, Bharat में सबसे स्वच्छ शहर की बात की जाए तो भारत में भाई सबसे स्वच्छ शहर जो कि है यह कौन सा है, बताएंगे आप सभी। चलिए क्या आंसर आपका रहेगा ये आप लोगों को बताना है, फटाफट से आंसर कीजिए, क्या हो जाएगा। चलिए चलिए सो देखते हैं यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका। इंदौर जो कि है यह सबसे स्वच्छ शहर यहाँ पे रहा है। द नेक्स्ट है कि who is the chairman of ISRO 2008, 2008 जो कि है भाई यहाँ पर 2008 जो कि है यहाँ पर, तो 2008 में ना चंद्रयान फर्स्ट मिशन को लॉन्च किया गया था, चंद्रयान फर्स्ट मिशन को लॉन्च किया गया था और इस समय पर माधव नायर, माधव नायर जो कि है यह चेयरमैन थे इसरो के। द नेक्स्ट है कि which leader became the fourth times president. अगर मैं वर्ल्ड में ही बात करूं जो कि सबसे ज्यादा बार यानी कि चार बार प्रेसिडेंट रहे हैं, यह है फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट, रूजवेल्ट यहाँ पर है, जो कि अमेरिका के प्रेसिडेंट यह रहे हैं, चार बार रहे हैं। In which year did the Indian rupee symbol came into existence, ये दिया ही हुआ है आंसर आपको 2010 में यहाँ पर आया था। जो कि सिंबल क्या है, ये सिंबल है जिसे कि रोमन के आर और हिंदी के रा, इससे मिलकर के इसे बनाया गया है। और किसने बनाया है, तो उदित कुमार ने।
याद रखिएगा, ठीक है। द नेक्स्ट है which movie nominated for the Oscar award, ये 2023 की बात कर रहे हैं, तो बताइए 2023 में जो ऑस्कर मिला है वह किसे मिला है? चलिए बिल्कुल उदय कुमार है, रुकना, उदित नहीं उदय कुमार है, उदय कुमार, सॉरी उदय कुमार, याद रखिएगा उदय कुमार। आंसर कीजिएगा कि 2023 में जो कि ऑस्कर अवार्ड यहाँ पर मिला है, ये आपको बताना है कि किसको यहाँ पर दिया गया है। आंसर कीजिएगा किसको ऑस्कर अवार्ड मिला है। चलिए बिल्कुल everything everywhere at all once, ठीक है, everything everywhere all at once, all at once, यह है फिल्म थी जिसे कि इस बार ऑस्कर मिला था, ठीक है। आगे बढ़ चलते हैं, इसमें इस क्वेश्चन का आंसर करने के लिए रहने दीजिएगा, ठीक है, और ये संस्था पता होगी तभी आप आंसर कर पाएंगे, बाकी इन क्वेश्चंस का आंसर कीजिएगा। यूएनओ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? प्रधानमंत्री ने एलपीजी से संबंधित कौन सी योजना शुरू की है, ये आप लोगों को बताना है। एंड इससे पहले का जो कि आपका क्वेश्चन है कि भाई चंद्रयान टू को किस टाइम पर लॉन्च किया गया था, ये भी आपको यहाँ पे बता करके चलना है। चलिए आंसर करेंगे। चलिए बिल्कुल यूएनओ के हेडक्वार्टर की बात करेंगे तो क्या कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में है। इसका फाउंडेशन भी हम देख चुके हैं, 24 अक्टूबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी। अ, कोलकाता में। ये चार ऑप्शन के साथ में ही आप आंसर कर पाएंगे। Which scheme was launched by the prime minister regarding LPG? LPG से रिलेटेड कौन सी स्कीम है? तो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना जो कि है यह एलपीजी कनेक्शन से यहाँ पर संबंधित है। चंद्रयान टू को कब लॉन्च किया गया था? तो जुलाई 2019 में इसे लॉन्च किया गया था। अच्छा, चंद्रयान के बारे में याद रखिएगा, चंद्रयान फर्स्ट को 2008 में, ठीक है, चंद्रयान सेकंड को जुलाई 2019 में, ठीक है, चंद्रयान थर्ड को कब लॉन्च किया गया था? इसे चौदह जुलाई, चौदह जुलाई 2023 में किया गया था, दोपहर को दो बजकर के पैंतीस मिनट पर, दोपहर को दो बजकर के पैंतीस मिनट पर इसे लॉन्च किया गया था, जिसमें कि चाइना क्लेम कर रहा है कि भारत का कोई चंद्रयान, चंद्रयान थ्री मिशन, अ, मिशन जो है इसने चांद पर लैंडिंग की ही नहीं है। चलिए द नेक्स्ट आगे बढ़ चलते हैं क्वेश्चन में, आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। बताना है आपको कि भाई startup scheme is related to which. Startup scheme की अगर बात करें तो भाई यह किससे संबंधित है ये आप लोगों को बताना है। आंसर करेंगे सभी के सभी, क्या हो जाएगा?
चलिए क्या आपका आंसर यहाँ पे रहेगा? चलिए स्टार्टअप स्कीम जो कि है यह किससे यहाँ पर संबंधित है? चलिए क्या हो जाएगा? सो भाई यह एम्प्लॉयमेंट से एंड वेल्थ क्रिएशन से, एम्प्लॉयमेंट एंड वेल्थ क्रिएशन से यह रिलेटेड है, ठीक है, याद रखिएगा। द नेक्स्ट है यानी कि एम्प्लॉयमेंट को एक तरह से बढ़ावा देना। United Nations University is located, यदि हम भारत में बात करें तो यह कहाँ पर लोकेटेड है? यह है दिल्ली में। What is G S L V M K third, कोई बताएगा ये क्या है? जी बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा यहाँ पर, फेमस टेनिस खिलाड़ी। चलिए G S L V M K third की अगर बात करेंगे तो यह क्या है? G S L V, what is the G S L V M K third, answer करेंगे क्या हो जाएगा? चलिए बताइए। देखो इसकी अगर बात करें तो यह है जो कि सैटेलाइट्स को लॉन्च किया जाता है, सैटेलाइट्स को जो कि लॉन्च किया जाता है तो उनका जो कि मिसाइल एक तरह से लॉन्च करने वाली जो मिसाइल यहाँ पर रहती है, ठीक है, इसको यहाँ पर इसे जाना जाता है, याद रखिएगा। जीएसएलवी की बात करूँ तो इसकी जो फुल फॉर्म है जीएसएलवी की, यह है जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ठीक है, जो कि पीएसएलवी से ज्यादा लोड ले जाने में सक्षम है, ठीक है। द नेक्स्ट है मधुबनी पेंटिंग किस राज्य से संबंधित है? तो यह बिहार राज्य से यहाँ पर संबंधित है। प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ियों की अगर हम बात करें तो भारत में जैसे कि लिएंडर पीस है, महेश भूपति है एंड uh, सानिया मिर्जा है, यह सभी की सभी भारत में फेमस टेनिस खिलाड़ी जाने जाते हैं। वर्ल्ड की बात करेंगे नोवाक जोकोविच है, कार्लोस अल्कराज, अरिया राइबकीना जो कि अभी हम लोगों ने पढ़ा यहाँ पर, एंड रोजर फेडरर है, है ना, राफेल नडाल हैं, ये सभी फेमस टेनिस खिलाड़ी हैं। द नेक्स्ट है, ये लास्ट ही है क्या? ये क्वेश्चन रिपीट है, ये वाला आपका रिपीट है, मतलब हंड्रेड क्वेश्चंस मुझे आप लोगों को कराने थे ना, तो यहाँ पे हंड्रेड क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो चुके हैं। एक इस क्वेश्चन का जो आंसर है ये ये भी हम लोग कर चुके हैं, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन कर चुके हैं, सीओ के बारे में भी कर, कर चुके हैं, एनडीजेसी यहाँ पर सीओ है, एंड यह क्या हो जाएगा, food and agriculture agriculture organisation, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, रोम में है, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है इसका जो आंसर है आप लोग करेंगे मुझे यहाँ पर होमवर्क में, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी मुझे होमवर्क में यहाँ पर करेंगे। बाकी क्लास का टाइम याद रखिएगा, देखिए डेली जो अपनी क्लास होती है, क्लास का टाइम आप सभी याद रखिएगा।
डेली हम लोग फोर्थ ऑप्शंस के साथ में जो अपनी क्लास में क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं, एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं। ये क्लास हमारी डेली सुबह 11 बजे होती है, तो आप सभी 11 बजे, और एक क्लास होती है हमारी शाम को 7 बजे, जो आज संडे है, आज नहीं है, बाकी कल होगी। इसमें हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। तो आप सभी क्लास को यहाँ पर लाइक कर दीजिएगा। सोनू, उसके बारे में अभी मैं विचार कर रही हूँ, अभी कंप्लीट विचार नहीं हुआ है, ठीक है। तो इस क्लास को आज यहाँ तक रखते हैं और आप सभी मुझे कल सुबह 11 बजे याद से ज्वाइन कर लीजिएगा wifistudy पर। साथ ही सभी के सभी भाई क्लास को भी लाइक कर दीजिएगा जिन्होंने की क्लास को अभी तक लाइक नहीं किया है। इसके साथ ही आप लोग क्या कर सकते हैं कि Unacademy पर आप क्या कर सकते हैं कि भाई आप सभी Unacademy पर यहाँ पर जो कि आप लोगों के लिए डिस्काउंट अभी चल रहा है, तो आप लोग मेरे कोड को यूज़ करते हुए, यह है मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए, आप लोग 1 ईयर या फिर 2 ईयर का Subscription आप ले सकते हैं, जिसमें कि Subscription लेने के बाद क्या है कि चाहे Delhi Police Constable के लिए या फिर ssc स्टेनो के लिए या फिर आप ssc gd के लिए, ठीक है, या फिर आप ssc CGL के लिए, या फिर जो भी रनिंग बैच है, जो भी रनिंग बैच है उन सभी बैच में एक्सेस करके आप उसकी तैयारी कर सकते हैं। ये आपके Subscription का फ़ायदा है, ठीक है। तो आप 1 साल या फिर 2 साल के Subscription के लिए मेरे कोड को यूज़ कीजिएगा, जो कि है SOTY, यानी कि Sonam Tyagi, मेरे नाम के साथ का यह कोड है, ठीक है। चलिए राजेश, थोड़ा सा ज़्यादा जल्दी आप आ गए। जो क्लास है ना वो चीज़ नहीं होती है, वो सब्जेक्ट होता है, ठीक है। किस सब्जेक्ट की क्लास होती है ये सही है। तो क्लास जो है ये अपनी GK एंड GA की क्लास होती है, ठीक है। जैसे कि आपका हिस्ट्री है, ठीक है, पॉलिटी है, इकोनॉमिक्स है, ज्योग्राफी है, static GK है, ये सभी के सभी, ठीक है। तो चीज़ नहीं होता है, सब्जेक्ट होता है, ठीक है। सभी क्लास को लाइक कर दीजिएगा। सुमित, अच्छा आंसर है। श्योर अखिल, मैं जो रात को 7 बजे क्लास करा रही हूँ ना, आप लोग 7 बजे की क्लास से जुड़िए तो सही। शाम को जो 7 बजे की क्लास होती है ना, उसमें मैं Delhi Police Constable के प्रीवियस ईयर पेपर करा चुकी हूँ और अब मैंने सीजीएल के पेपर स्टार्ट किए हुए हैं, तो सभी की बारी आएगी। हम लोग इसमें ssc के ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर रहे हैं। तो आप डेली शाम को मंडे टू सैटरडे मेरे साथ शाम को सात बजे की क्लास से जुड़ सकते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस के लिए। एंड एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस के लिए आप लोग मेरे साथ डेली सुबह ग्यारह बजे जुड़ सकते हैं। चलिए फिलहाल आज की क्लास को यहाँ तक रखते हैं। सभी क्लास को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं कल सुबह ग्यारह बजे अपनी क्लास में सेम टाइम सेम जगह पर। तो अपना ख्याल रखिएगा, अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। So thank you students and जय हिंद, जय भारत।